वन टू थ्री फोर फाइव। इस तरीके से जब आप पैर को उठाएंगे ना तो आपको आपके पूरे थाई मसल्स, आपके पूरे के पूरे हिप मसल्स को थोड़ा टाइट करके रखना है और इसका पूरा इफेक्ट आपकी हिप की जो मांसपेशियां हैं, अभ्यास रामबाण है। फिर से देखिए दोस्तों, हमारी रीढ़ की हड्डी यानी स्पाइनल कॉर्ड हमारे शरीर को एक बेस देती है, एक आधार देती है, एक आधार का काम करती है और इसी स्पाइनल कॉर्ड की वजह से हम आसानी से खड़े हो पाते हैं, चल फिर पाते हैं, घूम फिर पाते हैं, नाच पाते हैं। लेकिन वहीं अगर रीढ़ की हड्डी में कोई समस्या हो जाए, जैसे जैसे स्लिप डिस्क की समस्या हो जाए, आपके डिस्क जो है ना, जो वर्टिब्राज है उनके बीच में बल्जेस पड़ जाए या लोअर बैक में पेन हो जाए या साइटिका पेन हो जाए, तो लोग डर जाते हैं कि अब तो हम आसानी से अपनी दिनचर्या यानी दिन भर में जो भी काम करना रहता है वो नहीं कर पाएंगे। लेकिन अगर आप निरंतर योग का अभ्यास करें तो ये चीज़ें बिल्कुल मुमकिन हैं। जी हाँ, आज की वीडियो में मैं कुछ सेलेक्टेड ऐसे योग आसनों का अभ्यास आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगी जिनको आपको निरंतर करना है। देखिए, जब स्लिप डिस्क की समस्या या साइटिका का पेन हो या स्पाइनल कॉर्ड रिलेटेड कोई भी डिसऑर्डर हो, उसमें हर एक योग आसन आप नहीं कर सकते हैं क्योंकि दर्द ही इतना है। इसीलिए चुनिंदा योगासनों के अभ्यास करना है, स्टेप बाय स्टेप करना है। तो आपको करना क्या है, वीडियो को पूरा देखना है अंत तक। चैनल में नए आए हैं ना, चैनल को सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया है ना, अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि आप में से बहुत से लोग वीडियोस देखते हैं, बहुत पसंद करते हैं, लेकिन सब्सक्राइब करना भूल जाते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं शहीदा आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने YouTube channel yoga with Shaheeda में। दोस्तों कैसे हैं आप सभी? तो आइए सबसे पहले योग आसन का जो हम अभ्यास करेंगे इसका नाम है मरकट आसन। तो मोस्ट ऑफ जो आसन है वो या तो पीठ के बल लेटकर या पेट के बल लेटकर करने के हैं, तो आसानी से सभी लोग इसका अभ्यास कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले अपनी योगा मैट पर पीठ के बल लेटते हैं आराम से, ऐसे। पीठ के बल लेटने के बाद अपने दोनों पैरों को आपने ऐसे घुटने से मोड़ लेना है। दोनों पैर की एड़ियां और अंगूठा एक लाइन पे हो, इस तरीके से एक साथ जुड़े हो और दोनों पैर के घुटने भी एक दूसरे के साथ ऐसे जुड़े हो और दोनों हाथों को आपको टी की पोजीशन पे ऐसे रखना है इस तरीके से। और फिर उसके बाद सांस लेना है और सांस छोड़ते हुए दोनों घुटनों को ऐसे आपको फ्लोर पर ड्रॉप करना है, ऐसे इस तरीके से, ठीक है। इधर से देखें, सांस लें और सांस छोड़ते हुए ऐसे दोनों पैरों को ऐसे घुटने के घुटनों को ऐसे ड्रॉप करना है फ्लोर पर। फिर सांस लें और सांस छोड़ते हुए दोनों पैरों को दूसरी तरफ ऐसे ड्रॉप करना है। और देखिए अब चेहरे की पोजीशन देखिए, पहले सेंटर पे देख रही हूँ सीलिंग की तरफ, तो दोनों घुटने जो हैं वो छत की तरफ है। फिर उसके बाद सांस लिया और जैसे दोनों घुटनों को मैं राइट साइड फ्लोर पर ड्रॉप कर रही हूँ तो राइट घुटने के ऊपर लेफ्ट घुटना है, राइट पैर के पंजे के ऊपर लेफ्ट पैर का पंजा है। और फिर उसके बाद चेहरे को घुमा दिया मैंने लेफ्ट शोल्डर की तरफ ऐसे। फिर उसके बाद सांस लिया और दोनों पैरों को वापस से लेफ्ट साइड ऐसे ड्रॉप कर दिया और चेहरे को घुमा दिया अपने राइट शोल्डर की तरफ, राइट कंधे की तरफ ऐसे। तो इसका अभ्यास 10 टाइम्स राइट, 10 टाइम्स लेफ्ट कर लें ऐसे। सांस छोड़ें, ऐसे ड्रॉप कर दें, सांस लें और सांस छोड़ें, ऐसे ड्रॉप कर दें। चेहरे को जो है तो घुमाते रहें ऑपोजिट शोल्डर की तरफ इस तरीके से, ऐसे, इस तरीके से। तो इससे क्या होगा कि पूरी की पूरी स्पाइनल कॉर्ड पर सांस लिया सेंटर और सांस छोड़ते हुए ऐसे ड्रॉप कर दिया ऐसे। बहुत नीचे ऐसे मत रखिएगा, घुटने को मोड़कर रखिएगा इस तरीके से। और ध्यान कहाँ रखना है, अपनी नाभि पर रखिए। इससे आपकी एब्डोमिनल मसल्स भी मजबूत होंगी और आपका डाइजेशन बेहतर होगा। मरकट आसन के दूसरे वेरिएशन के लिए क्या करना पड़ेगा, फिर से हम अपनी पीठ के बल आराम से ऐसे लेट जाएंगे, दोनों हाथों को वापस से ठीक ही पोजीशन पे ऐसे रखेंगे और फिर उसके बाद दोनों पैरों के बीच में आप फासला कर लेंगे, ठीक है, इस तरीके से दोनों पैरों के बीच में आप फासला कर लेंगे, दोनों हाथों को टी की पोजीशन पे रखेंगे, दोनों घुटनों के बीच में कंधे जितना फासला, दोनों पैरों के बीच में कंधे जितना फासला, अपनी हिप जितना फासला करेंगे और दोनों हाथों को टी की पोजीशन पे इस तरीके से ऐसे ड्रॉप करेंगे। फिर क्या करेंगे आप कि ऐसे सांस लेंगे और सांस छोड़ते हुए अपना देखिए आपका लेफ्ट नी जो है राइट पैर के पंजे की तरफ ड्रॉप होगा ऐसे, इस तरीके से, ऐसे सांस लेंगे और सांस छोड़ते हुए इस तरीके से राइट नी लेफ्ट फुट की तरफ ड्रॉप किया है ऐसे। तो आप जब इसमें भी अभ्यास करें, दोनों पैरों के बीच में फासला करके ऐसे जब ड्रॉप करेंगे तो आप देख रहे हैं आपकी लेफ्ट नी राइट फुट की तरफ है और चेहरे को आपने घुमा दिया लेफ्ट कंधे की तरफ ऐसे। फिर उसके बाद सांस लिया, दोनों पैरों को सेंटर पे लेके आए और फिर उसके बाद अपने दोनों घुटनों को आपने लेफ्ट साइड जब ड्रॉप किया तो राइट नी लेफ्ट फुट के ऊपर है ऐसे और चेहरे को घुमा दिया राइट शोल्डर की तरफ। इसको भी टेन टाइम्स सांस लेंगे, सांस छोड़ेंगे, सांस लेंगे, सांस छोड़ेंगे, सांस लेंगे और सांस छोड़ेंगे। तो टेन टाइम्स इसी तरीके से। और अगर ब्रीदिंग सिंक्रोनाइज ना कर पाए तो नॉर्मल ब्रीदिंग के साथ करें। एक चीज़ का ध्यान रखें कि जब आप इस अभ्यास को कर रहे हो तो दोनों पैरों को ऐसे बहुत पास में मत रखिएगा ऐसे, वरना फिर ऐसे ड्रॉप कर पाना बहुत मुश्किल हो जाएगा। तो हल्का सा लगभग एक बीते का इतना फासला ले लीजिए यहाँ पर ऐसे, और फिर उसके बाद करिए। और पैरों को जोड़ के मत अभ्यास कीजिएगा, पैरों के बीच में फासला रखिएगा।
अब हम तीसरे आसन का अभ्यास करेंगे। इस आसन का नाम है भुजंग आसन या इंग्लिश में इसे कोबरा पोज कहते हैं। इस आसन का अभ्यास चाहे सर्वाइकल का प्रॉब्लम हो, चाहे लोअर बैक का प्रॉब्लम हो, चाहे स्लिप डिस्क की समस्या हो, तो आपकी रीढ़ की हड्डी से रिलेटेड किसी भी तरीके की समस्या में बहुत ही ज़्यादा असरदार आसन है। तो आप क्या करेंगे, अपने पेट के बल लेट जाएंगे। पेट के बल इस तरीके से लेटने के बाद आप देखिए अपनी एड़ी को, हील को और अपने टो को, पैर के अंगूठे को जोड़ लें और इसको बाहर की तरफ ऐसे स्ट्रेच करें। आपका घुटना एक दूसरे के साथ और आप अपने पेट के बल ऐसे लेटे हुए हैं। अब दोनों हाथों को क्या करेंगे, अपनी छाती के साइड में यहाँ पर इस तरीके से रखेंगे और फिर उसके बाद अपने माथे को ऐसे मैट पर रखेंगे। अब भुजंग आसन के अभ्यास के लिए सांस लेंगे, धीरे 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 हेड अप करेंगे, चेस्ट अप करेंगे और अपनी पूरी की पूरी जो बैक मसल्स है ना, इन पर ध्यान लेके आएंगे और छत की तरफ देखेंगे। पूरी की पूरी कूल्हे की जो हड्डियां हैं, कूल्हे की मांसपेशियां, इनको मजबूत करके रखेंगे और छत की तरफ देखेंगे और सांस छोड़ते हुए, तो इसको पाँच से दस सेकेंड आपको होल्ड करके रखना है। फिर से देखिए, सांस लेंगे, सर छाती उठाएंगे, नाभि मैट पर है, नेवल रीजन मैट पर है and you are looking up towards the ceiling. Body का वेट दोनों हाथ की हथेलियों पर है, एड़ियां जुड़ी हुई हैं और सांस छोड़ते हुए ड्रॉप कर देंगे। तो इसमें आप देख रहे हैं पेट पर कितना अच्छा दबाव आ रहा है और पूरी लोअर बैक कितनी अच्छी तरीके से आपने इस जगह को कॉन्ट्रैक्ट करना है। मैंने बताया ना, कूल्हे की मांसपेशियों को पूरी की पूरी टाइट करके रखना है, कॉन्ट्रैक्ट करके रखना है। एक गलती जो करते हैं बहुत से लोग भुजंगासन का अभ्यास करते वक्त कि पूरे हाथ को सीधा कर लेंगे, नाभि को मैट से उठा देंगे, तो ऐसा मत कीजिएगा क्योंकि एड़ियां जुड़ी हुई है ना, तो लोअर बैक पर बड़ी टेंशन आ सकती है। तो आप गलती क्या करते हैं पहले देख लीजिए, ऐसे पैर को जोड़े रहेंगे और पूरे हाथ को ऐसे उठा देंगे ऐसे। तो ये इस तरीके से अभ्यास आपको कतई नहीं करना है, वरना आपको बहुत दर्द होगा। बस आपको इतना उठाना है कि नाभि जो है वो मैट पर रहे। हेड ड्रॉप कर दिया, सांस लिया, देखिए नेवल रीजन मैट पर, you are looking up towards the ceiling, contract your hip muscles ऐसे इस तरीके से। और फिर उसके बाद टेन सेकेंड्स तक रोक लें। अगर आपको सांस रोकने में दिक्कत आ रही है तो आप क्या करें कि, अ, नॉर्मल ब्रीदिंग के साथ भी इसका अभ्यास कर सकते हैं। फिर उसके बाद दोनों पैरों को एक दूसरे से दूर करें और पेट के बल क्रोकोडाइल पोज यानी मकर आसन में आराम करेंगे ऐसे, और ब्रीद करते रहें। दोनों पैरों को एक दूसरे से दूर कर दें, एड़ियां अंदर की तरफ है और पैर के जो बड़े अंगूठे हैं वो बाहर की तरफ है ऐसे, और पूरी तरीके से रिलैक्स हो जाएं ऐसे।
अब हमने भुजंग आसन का अभ्यास कर लिया। अब मैं आपको जो अगला आसन का अभ्यास सिखा रही हूँ, इसका नाम है अर्ध शलभासन। ठीक है, शलभासन को इंग्लिश में लोकस्ट पोज कहते हैं। अर्ध means half, half locust pose. तो इसके अभ्यास के लिए आपको क्या करना है, दोनों पैर के पैरों को पैरों को इस तरीके से जोड़ना है। अब अपने हाथ को क्या करना है, अपनी बॉडी के साइड में रखिए, ऐसे इस तरीके से साइड में रख लिया। फिर धीरे से अपनी बॉडी के अंदर अपने हाथों को ऐसे टक कर दीजिए और आप अपनी चिन को, जो ठुड्डी है ना, चिन को ऐसे मैट पर रखेंगे, माथे को नहीं रखेंगे, चिन को, क्योंकि जब आप अपने पैर को उठाएंगे ना तो आपको आपकी चिन से थोड़ा सपोर्ट मिलेगा। तो अपनी चिन को ऐसे रखिए, पैरों को जोड़ के रखिए और फिर उसके बाद धीरे से अपने एक पैर को इस तरीके से जितना हो सके नीचे से उठाएंगे ऐसे और होल्ड करके रखिए। वन टू थ्री फोर फाइव और ड्रॉप कर दें। फिर उसके बाद लेफ्ट को उठाएं और होल्ड करें, वन टू थ्री फोर फाइव। इस तरीके से जब आप पैर को उठाएंगे ना तो आपको आपके पूरे थाई मसल्स, आपके पूरे के पूरे हिप मसल्स को थोड़ा टाइट करके रखना है और इसका पूरा इफेक्ट आपकी कूल्हे की जो हड्डी है ना, हिप की जो मांसपेशियां हैं, इन पर इन पर बहुत अच्छा देख, असर देखने के लिए मिलेगा। साइटिका के लिए तो ये अभ्यास रामबाण है। फिर से देखिए, चिन अपने ठुड्डी को मैट पर ड्रॉप किया और फिर उसके बाद ऐसे पैर को जितना हो सके ऊपर उठाएं, ऐसे ब्रीथ करते रहें, चाहे तो टेन काउंट्स तक होल्ड करें और फिर उसके बाद ड्रॉप करें, फिर उसके बाद पैर को उठाएं। अगर सांस रोक सकते हैं तो रोके, बहुत अच्छी बात है, नहीं रोक सकते हैं तो इस तरीके से पाँच से दस सेकेंड होल्ड करें, ऐसे ब्रीथ करते रहें या सांस को रोकें, फिर ड्रॉप कर दें, फिर उसके बाद उठाएं और फिर ड्रॉप करें। तो कितनी बार ये अभ्यास करना है? इस अभ्यास को आपको कम से कम पाँच बार दस बार कर लेना है। पाँच बार दस बार ना हो तो आप क्या करें कि इसका अभ्यास तीन बार ही करें और कोशिश करें ज़्यादा से ज़्यादा देर तक रोकें। तो शलभासन का अभ्यास जब आप कर रहे हैं, ना सिर्फ ये स्पाइनल कॉर्ड को स्वस्थ रखेगा, इसका बेनिफिट सिर्फ स्पाइनल कॉर्ड के डिसऑर्डर के लिए के लिए ही नहीं, बल्कि पेट के बल लेटे हुए हैं तो पूरे पेट की मांसपेशियां भी मजबूत हो रही है, सारे आंतरिक अंगों पर दबाव मिल रहा है इसका, साथ ही पूरे जननांगों पर इसका बड़ा अच्छा इफेक्ट देखने के लिए मिलता है। अब जब ये अभ्यास कर लें आप कुछ दिन, तो फिर क्या करें, शलभासन का एक और वेरिएशन करते हैं, या इसको रिवर्स बोट पोज भी कहते हैं, विपरीत नौका आसन, विपरीत नवासन के नाम से भी जानते हैं। तो आप क्या करें, पेट के बल ऐसे ही लेटे रहें और दोनों हाथों को ऐसे अपने सर के ऊपर इस तरीके से स्ट्रेच करके लेट जाएं ऐसे, और पेट के बल लेट जाएं। फिर उसके बाद अपने हेड को, माथे को घुटने, माथे को मैट पर ऐसे ड्रॉप कर दें। फिर उसके बाद सांस लेते हुए हाथ को उठाएं और पैर को उठाएं इस तरीके से, और पूरी बॉडी का वेट आपने पेट पर कर रखा है। और फिर उसके बाद धीरे से हेड को ड्रॉप कर दें ऐसे। सांस लें, सांसों को रोकें, one two three four five, exhale. फिर से उठाएं, सांस लें, होल्ड करें, one two three four five six seven eight nine and ten. अगर सांसों को आप ना रोक पाए ना, कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है। शुरू शुरू में बहुत से लोगों को सांसों में सांसों को रोकने में दिक्कत आती है, तो आप क्या करें, बस हाथ को उठाएं, पैर को उठाएं, पेट पर पूरा भार रखें और फिर सांस लेते रहें, जितनी देर तक होल्ड कर सकते हैं होल्ड करें और फिर ड्रॉप कर दें। बस इतना सा अभ्यास करें, फिर से रिलैक्स करें। मकर आसन में आराम से पेट के बल लेटे हुए मकर आसन में आराम करें। ब्रीद करें, ब्रीद करें, ब्रीद करें। अगर आपने मेरे द्वारा बताए हुए इन आसनों का अभ्यास निरंतर किया ना, तो आप कुछ ही दिनों में देखेंगे आपकी स्पाइनल कॉर्ड में गजब का चेंज, आपकी पूरी की पूरी रीढ़ की हड्डी कैसे स्वस्थ होने लगी है, उसमें और भी ज़्यादा फ्लेक्सिबिलिटी आने लगी है और जो मांसपेशियां हैं ना वर्टिब्रास के आसपास, उनमें भी मजबूती आने लगी है। तो ये सारा काम जब होगा तो ऑटोमेटिकली बैक पेन की समस्या, स्लिप डिस्क की समस्या, साइटिका पेन में गजब का चेंज देखने के लिए मिलेगा। दोस्तों ये तो थे कुछ चुनिंदा योगासनों के अभ्यास जो मैंने आपको सिखाया। अगर आप चाहते हैं मेरी निगरानी में रह के योग का अभ्यास करना, तो आप सभी का स्वागत है मेरी ऑनलाइन yoga क्लासेस में। इन ऑनलाइन yoga क्लासेस को जूम के माध्यम से कंडक्ट किया जाता है, सो दैट आप दुनिया के किसी भी कोने में रहे आसानी से इन क्लासेस के साथ जुड़ के अभ्यास कर सकें। अगर आप बिगनर हैं, ऑलरेडी योग का अभ्यास कर रहे हैं, या आपको कोई लाइफस्टाइल डिसऑर्डर डिसीज़ है, मतलब thyroid, diabetes, hypertension, high blood pressure, PCO, PCOD, PCOS की समस्या, रात में नींद नहीं आती, आपको बहुत स्ट्रेस रहता है, कॉन्स्टिपेशन की समस्या है, तो ये क्लासेस आपको बहुत मदद करेंगी, क्योंकि मेरे जो एग्जिस्टिंग स्टूडेंट हैं उनको भी बहुत से स्वास्थ्य लाभ मिले हैं जब से उन्होंने योग का अभ्यास करना शुरू किया है। बिगनर हैं, घबराइए नहीं, क्योंकि ये क्लासेस कंप्लीटली बिगनर फ्रेंडली हैं।
इन क्लासेस में आपको सिखाया क्या जाएगा? अलग अलग तरीके के योगासन, प्राणायाम, ध्यान कैसे करते हैं, रिलैक्सेशन की टेक्निक, बहुत सी आपको क्लींजिंग टेक्निक सिखाई जाएगी जिससे आप अपनी बॉडी को नेचुरली डिटॉक्स करेंगे। लेकिन बहुत से लोग ऐसे होंगे जो कि जूम के माध्यम से क्लासेस नहीं ज्वाइन कर पाएंगे, तो घबराइए नहीं, मैंने आपके लिए कुछ कोर्सेज डेवलप किए हैं जिनको परचेज करने के बाद आप कहीं भी किसी भी वक्त कितनी भी बार इन वीडियोस को प्ले करके आसानी से योग का अभ्यास कर सकते हैं अपने घर पर ही रह के। अगर आपको जूम क्लासेस और ये कोर्सेज के बारे में और भी जानकारी चाहिए ना, तो यहाँ पे मैं अपनी वेबसाइट शेयर कर रही हूँ www.yogawithshaheeda.com। इस वेबसाइट पर विजिट कर लीजिए, रजिस्ट्रेशन यहीं से होगा। इस वेबसाइट पर विजिट कर लीजिए, रजिस्ट्रेशन यहीं से होगा। और अगर किसी कारण से आप वेबसाइट विजिट नहीं कर पाते हैं, नो प्रॉब्लम, कोई बात नहीं। यहाँ पर मैं एक व्हाट्सएप नंबर शेयर कर रही हूँ। इस व्हाट्सएप नंबर पर एक हेलो हाय लिख दीजिए, आपको क्लासेस के बारे में सारी की सारी डिटेल एक ऑटो जनरेटेड मैसेज के थ्रू मिल जाएगी। एक बात और बताऊं, जब आप कोर्स को कंप्लीट कर लेते हैं ना, तो कोर्स के कंप्लीशन का सर्टिफिकेट भी आपको मिलता है। तो मैं तो बहुत एक्साइटेड हूँ आप सभी को योग सिखाने के लिए। अगर आप सभी योग सीखना चाहते हैं तो तुरंत रजिस्ट्रेशन करने के लिए मेरी वेबसाइट विजिट करें या कि फिर एक व्हाट्सएप करें। तो देखा आपने, मैंने कितनी आसानी से स्टेप बाय स्टेप इन पांच योगासनों का अभ्यास आपको सिखाया। अगर आपको स्लिप डिस्क या लोअर बैक पेन या साइटिका की समस्या है, उससे उभरने में तो ये आसन आपको मदद करेंगे ही करेंगे, लेकिन अगर आपको स्पाइनल कॉर्ड से रिलेटेड कोई भी समस्या नहीं है, रीढ़ की हड्डी से रिलेटेड कोई भी समस्याएं नहीं है, पीठ में दर्द नहीं है, कमर में दर्द नहीं है, फिर भी आप इन आसनों का अभ्यास करें ताकि फ्यूचर में ऐसी कोई समस्याएं आए ही नहीं, आने से पहले ही उनको छू मंतर कर दिया जाए। आप खुद भी इन आसनों का अभ्यास कीजिए और अपने दोस्तों और रिश्तेदारों को भी ये वीडियो खूब फॉरवर्ड कर दीजिएगा ताकि उनको भी इस वीडियो से स्वास्थ्य लाभ मिले। आशा करती हूँ मेरा प्रयास आपको पसंद आ रहा होगा और आपने चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लिया होगा, और अगर नहीं किया तो कोई बात नहीं, जाने से पहले चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। अगर आप चाहते हैं आपके सजेस्ट किए हुए किसी टॉपिक पे मैं फ्यूचर में वीडियो बनाऊं तो मुझे नीचे कमेंट करके बताइए ना कौन से टॉपिक पर आप चाहते हैं कि मैं वीडियो बनाऊं। मुझे बहुत खुशी होगी आपके बताए हुए टॉपिक्स पर वीडियो बना के। अपना खूब ख्याल रखिए, अपने परिवार का ध्यान रखिए। नेक्स्ट वीडियो में जल्दी ही मिलूंगी। नमस्ते।